दोस्तों जैसे कि आपसे वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख लिया होगा, आज से दोस्तों करीब पाँच दिन पहले मैंने एक आप सभी के लिए वीडियो बना करके मैंने बताया था कि आप किस तरीके से Flipkart पर दोस्तों डेबिट कार्ड यानी कि ए टी एम कार्ड का यूज करके मोबाइल फोन ले सकते हैं। मेरे पास काफी लोग कमेंट कर रहे थे और जैसे कि यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे अभी आप हम जो है Flipkart के अंदर है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके सामने लाइव में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि कैसे आप ए टी एम कार्ड का यूज करके Flipkart के ऊपर में दोस्तों कोई भी मोबाइल फोन को कैसे ले सकते हैं ई एम आई में। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि आप जीरो डाउन पेमेंट पर यानी कि दोस्तों आपको एक रुपए का डाउन पेमेंट नहीं देना है। तो कौन सा किस तरीके से आपको लोन यहाँ पर जो है आपको लोन में आपको मोबाइल लेना है, ई एम आई में मोबाइल कैसे लेना है, पूरा प्रोसेस लाइव दिखाऊंगा Flipkart के अंदर, पूरा प्रोसेस ए टू जेड जानकारी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को दोस्तों लाइक करके उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो को जो है बारह सौ लाइक आप लोग कंप्लीट करा देना। पिछले मैंने आपको सभी को बताया था दोस्तों पंद्रह सौ, जिसको आप लोगों ने कंप्लीट करा दिया। इस वीडियो को दोस्तों बारह सौ लाइक कंप्लीट आप लोग करा देना। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों Flipkart से मोबाइल लेने के लिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना है, या दोस्तों अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं तो ऐप स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ पर दोस्तों सर्च बार में जाएंगे और सर्च करेंगे Flipkart. एंड यहाँ पर दोस्तों जैसा मैं बताऊंगा बिल्कुल उसी ट्रिक को आपको यूज़ करके आपको दोस्तों मोबाइल फ़ोन को ख़रीदना है। एंड आपको दोस्तों बेहद ही आसानी के साथ दोस्तों ए टी एम कार्ड यानी कि दोस्तों आपके पास जो भी ए टी एम कार्ड है उसी ए टी एम कार्ड का यूज़ करके दोस्तों आप लोग मोबाइल को ले पाओगे। और आप लोग दोस्तों नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपके पास कौन सा बैंक का ए टी एम कार्ड है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ए टी एम कार्ड है, काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का ए टी एम कार्ड है, काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर मेरे पास फिनो पेमेंट बैंक का ए टी एम कार्ड है, कोई बोलता है केनरा बैंक का ए टी एम कार्ड है, पंजाब नेशनल बैंक का ए टी एम कार्ड है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो भी बैंक में आपका ए टी एम कार्ड होगा आप लोग नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पर दोस्तों Flipkart एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे इस तरीके से। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, जहां पर दोस्तों बिग बिलियन सेल अभी जो है लाइव है। एंड यहां पर दोस्तों अभी हम क्या करेंगे कि जस्ट यहां पर दोस्तों हम आएंगे सर्च बार में और यहां पर दोस्तों हम प्रोडक्ट को जो है सर्च करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे कि मैं ओप्पो का कोई फ़ोन लेना चाहता हूँ, या हो सकता है आप में से कोई लोग यहाँ पर जो है ओप्पो का फ़ोन ले पा लेना चाहते हैं और आपके पास पैसे नहीं है। एंड यहाँ पर काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर अभी जो हम क्या जो मोबाइल खरीदेंगे, जैसे कि यहाँ पर पहले मैं आपको दिखाता हूँ प्रोडक्ट को, पहले यहाँ पर मैं प्रोडक्ट को जो है पहले यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर आपको पूरा मैं आपको बताऊँगा, पूरा ट्रिक में बताऊँगा, पूरा प्रोसेस मैं आपके सामने लाइव बताऊँगा। एंड यहाँ पर दोस्तों इस फ़ोन को जैसे कि एग्जांपल के लिए मुझे इस फ़ोन को लेना है, ठीक है, ओप्पो। एंड यहाँ पर दोस्तों के यानी कि दोस्तों ये जो मॉडल है ना, इस मॉडल को अभी हमको लेना है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब ऐसा नहीं दोस्तों कि यहाँ पर मैं अभी इस फ़ोन को खरीद रहा हूँ तो हो सकता है आपको आपका भी दोस्तों यही फ़ोन का ज़रूरत होगा, हो सकता है आप में से काफ़ी लोग को आईफोन की भी ज़रूरत होगा, हो सकता है आप लोग आईफोन के चक्कर में होंगे कि हम आईफोन ले लेते तो अच्छा होता बिग बिलियन में। तो यहाँ पर दोस्तों या तो आपको आपको जो है आईफोन थर्टीन लेना हो या फिफ्टीन लेना हो। जैसे कि यहाँ पर मैं आईफोन थर्टीन को यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर तो फिलहाल जो है ये सब अनअवेलेबल है, यानी कि दोस्तों ये सब प्रोडक्ट जो है अभी क्योंकि दोस्तों सेल में बहुत ज़्यादा दोस्तों इसका जो है सेल हुआ है तो यहाँ पर सब अनअवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे कि जैसे यहाँ पर अभी हम फोर्टीन अगर सर्च करते हैं तो फोर्टीन भी दोस्तों सब यहाँ पर अनअवेलेबल है, ठीक है।
तो यहाँ पर दोस्तों सारा चीज़ें अनअवेलेबल है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि फिलहाल अभी जो है हम ओप्पो का कोई फ़ोन यहाँ पर अभी हम सर्च करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। ओप्पो का यहाँ पर मैं फ़ोन सर्च कर लेता हूँ, ओप्पो फाइव जी कोई फ़ोन यहाँ पर मैं देख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इस मोबाइल को जैसे कि मुझे लेना है अट्ठारह बीस हज़ार के बजट में, जैसे कि दोस्तों इस फ़ोन को मुझे लेना है। तो इस मोबाइल को दोस्तों लेने के लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सिंपल सा यहाँ पर जो है इस मोबाइल को लेने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है नीचे आपको आना है और आपको यहाँ पर अपना प्रोडक्ट को देखना है कि कितने का ये प्रोडक्ट है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर ये प्रोडक्ट जो है छत्तीस हज़ार रुपये का ये प्रोडक्ट था, लेकिन अभी यहाँ पर जो है सेल में मुझे दोस्तों यहाँ पर ये प्रोडक्ट कितना में मिल रहा है, अट्ठारह हज़ार रुपये का ये प्रोडक्ट था, अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। और यहाँ पर दोस्तों मुझे मिलेगा ये यानी कि सोलह हज़ार रुपये में, अभी दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपको देखने को मिलेगा, ऊपर में दोस्तों ऐड भी आपको चलने को देखने को मिल रहा होगा। तो इनमें से भी दोस्तों आपको अभी छत्तीस हज़ार रुपये का यहाँ पर ये प्रोडक्ट जो है यहाँ पर ऐड चल रहा है। तो आप लोग दोस्तों अपने हिसाब से जो भी प्रोडक्ट आपको लगे आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। एंड यहाँ पर दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि आप लोग नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपके पास कौन सा बैंक का ए टी एम कार्ड है। तो फिलहाल दोस्तों अभी हमारे पास जो है ए टी एम कार्ड, अभी हमारे पास दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का भी ए टी एम कार्ड है और हमारे पास दोस्तों तीन चार और भी ए टी एम कार्ड है, जैसे कि एच डी एफ सी का भी कार्ड है, सेंट्रल का भी कार्ड है। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे कि अब आपको दोस्तों मोबाइल फ़ोन को लेने के लिए आपको आपके अकाउंट के अंदर, काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास जो है अकाउंट्स के अंदर जो है बैलेंस नहीं है, जीरो बैलेंस है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास पाँच सौ रुपये है, हज़ार रुपये है, तो क्या हमें डाउन पेमेंट देना होगा? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से अभी मैं आपको बताऊंगा उस तरीके को अगर आप फॉलो करोगे तो आपको दोस्तों एक रुपये का भी डाउन पेमेंट नहीं करना है। जीरो डाउन पेमेंट पर दोस्तों आप मोबाइल फ़ोन को ले पाओगे। जैसे कि दोस्तों एग्जांपल के लिए मुझे आप इस मोबाइल को लेना है, तो चलिए मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूं, मैं आपको डायरेक्ट इस मोबाइल को बाई करके दिखाता हूं। जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, पे विद ई एम आई का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। जो भी प्रोडक्ट आप ले रहे हैं मिनिमम दोस्तों आपको दस हज़ार से ऊपर का आपको प्रोडक्ट खरीदना है, ठीक है। दस हज़ार से ऊपर का दोस्तों प्रोडक्ट आप खरीदोगे तभी जाकर के आपको ये जो है ई एम आई पे आप ले पाओगे कोई भी चीज़ को। चाहे दोस्तों आप इलेक्ट्रॉनिक गैजेट ले रहे हैं या दोस्तों मोबाइल ले रहे हैं, फ्रिज, कूलर, या दोस्तों आप जो है टी वी ले रहे हैं, लैपटॉप ले रहे हैं, कुछ भी ले रहे हैं, ए टी एम कार्ड का यूज़ करके दोस्तों आप लोग ले पाओगे बेहद ही आसानी के साथ। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करने वाले हैं कि सिंपल से यहाँ पर दोस्तों पे विद ई एम आई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों जैसे हम ई एम आई में क्लिक करते हैं हमारे सामने दोस्तों इस तरीके का ऐड आएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, इनको दोस्तों सभी को हम यहाँ पर जो है स्किप एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करें। हमारा दोस्तों हमारा प्रोडक्ट आ चुका है। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे आप हमारे स्क्रीन के ऊपर ये प्रोडक्ट दोस्तों हमारा आ चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों इस मोबाइल को लेने के लिए यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कंटिन्यू विद ई एम आई, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो मोबाइल अभी हम लोग ले रहे हैं वो ई एम आई में ले रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और वो भी दोस्तों ए टी एम कार्ड का यूज़ करके और उस बैंक अकाउंट के अंदर मेरा बैलेंस जो है चार सौ अस्सी रुपये है, जिससे दोस्तों अभी हम लेने वाले हैं उसका चार सौ अस्सी रुपये अकाउंट्स के अंदर बैलेंस है और उसी ए टी एम कार्ड का यूज़ करके हम लोग लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि कंटिन्यू विद ई एम आई में क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पर जैसे हम कंटिन्यू विद ई एम आई में क्लिक करते हैं, हमारे सामने हमारा इस तरीके का दोस्तों इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है मोबाइल फ़ोन लेने का मैं आपको दो तरीके बताऊंगा ई एम आई पे, ठीक है, जिसके लिए दोस्तों आपको एक रुपये का भी डाउन पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। दो ऑप्शन बताऊंगा, दोनों में से दोस्तों जो भी आपको बेस्ट लगे, जो आपको सही लगे, जेन्युइन लगे, आप उसका यूज़ करके जो है मोबाइल फ़ोन को खरीदना खरीद लेना, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों तरीके में से दोस्तों सबसे पहला तरीका है, आप दोस्तों पहला तरीका मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास बजाज का यानी कि दोस्तों बजाज फिनसर्व ई एम आई का कार्ड है, यानी कि दोस्तों बजाज कार्ड आपके पास है, तो भी दोस्तों आप मोबाइल फ़ोन को ले पाएंगे ई एम आई पे, ठीक है, जीरो डाउन पेमेंट के ऊपर। और यहाँ पर दोस्तों ये बजाज कार्ड जो है किसी तरीके का दोस्तों आपको जो है आपको दोस्तों यहाँ पर जो है जीरो डाउन पेमेंट के ऊपर भी आपको ऑफर कर देती है। दूसरा दोस्तों आपको जो है ए टी एम कार्ड यानी कि दोस्तों डेबिट कार्ड के ऊपर मोबाइल लेना है, तो यहाँ पर दोस्तों डेबिट कार्ड के ऊपर आपको मोबाइल लेना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले दोस्तों आपको अपना ऑफर को चेक करना होगा। यानी कि दोस्तों आप आप जो है ए टी एम कार्ड के लिए ई एम आई के लिए अवेलेबल यानी कि दोस्तों आप एलिजिबल हैं या नहीं, इस चीज़ को आपको पता करना होगा। तो ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। अगर आप दोस्तों ई एम आई पे मोबाइल ले रहे हैं, लोन में मोबाइल ले रहे हैं, तो ये पार्ट्स दोस्तों आपके लिए यानी कि दोस्तों ये पॉइंट्स जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको दोस्तों तभी जा करके मोबाइल मिलेगा जब दोस्तों आप इन सारे क्राइटेरिया पर दोस्तों अगर आप आते हैं। तो आपको दोस्तों उसके लिए जो है आपको अच्छे तरीके से सबसे पहले आपको अपना ऑफर को चेक करना होगा। तो ऑफर चेक करने के लिए आपको दोस्तों कुछ सिंपल सा मैं टिप्स बता रहा हूँ, जिसका यूज़ करके दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हैं कि आप अपने ए टी एम कार्ड के लिए यानी कि दोस्तों ई एम आई के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, आपको दोस्तों मैसेज बॉक्स में जाना है और आपको दोस्तों मैसेज बॉक्स जैसे कि यहाँ पर हम ओपन कर देते हैं, अपना मैसेज बॉक्स को ओपन करते हैं इस तरीके, और आपको दोस्तों एस एम एस बॉक्स में जाना है जिसमें दोस्तों आपको एक नंबर को टाइप्स करना होगा। चलिए मैं बताता हूँ दोस्तों कौन सा नंबर पे आपको एस एम एस करके आपको अपना ऑफर को चेक करना है कि आपका दोस्तों ई एम आई के लिए एलिजिबल है या नहीं है। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा देता हूँ मैसेज टेक्स्ट मैसेज करके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एस एम एस बॉक्स में दोस्तों इस नंबर को टाइप कर इस दोस्तों एस एम एस बॉक्स को एस एम एस बॉक्स के अंदर दोस्तों आपको इस नंबर का टाइप करना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था दोस्तों कि आपको यहाँ पर जो है मैंने चार बैंक का दोस्तों यहाँ पर नाम आपको मैं शो कर, इन दोस्तों चारों बैंक के अंदर जैसे कि दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अगर आपके ए टी एम कार्ड होगा तो आपको दोस्तों इसमें मैसेज करना है। अगर दोस्तों आपका एच डी एफ सी का दोस्तों ए टी एम कार्ड है तो आपको इस नंबर पे मैसेज करना है, आई सी आई का है तो इस पे मैसेज करना है, एक्सिस का है तो इस पे मैसेज करना है। फिलहाल दोस्तों अभी हमारे पास जो है चार बैंक का दोस्तों अभी हमारे पास डाटा है। अगर इनमें से दोस्तों चारों बैंक में से अगर आपके पास कोई बैंक अगर आपके पास है तो भी दोस्तों आप ले सकते हैं, और इनमें से दोस्तों अगर आपके पास नहीं है तो एक और नंबर बता रहा हूं जिससे दोस्तों आप ऑलराउंडर यानी कि दोस्तों कोई भी बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों आप उस नंबर से चेक कर सकते हैं अपना एलिजिबिलिटी। तो कौन सा नंबर है चलिए शो कर, तो दोस्तों वो नंबर मैं आपको शो कर दिया दोस्तों यहाँ पर जो है फाइव सिक्स, उसके बाद दोस्तों seven six seven six seven six and यहाँ पर दोस्तों जो है आपको छप्पन एंड यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जैसे कि बता दे रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर जो है फाइव, मैं आपको दोस्तों लिख करके भी बता दे रहा हूँ five six seven six seven six and यहाँ पर दोस्तों सेवन सिक्स, ठीक है। इस नंबर को दोस्तों आप लोग जो है टाइप करना और टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है एस एम एस बॉक्स में लिखना है D C E M I and यहाँ पर दोस्तों आपको सेंड कर देना इस तरीके से। जैसे दोस्तों सेंड करोगे तो आपके सामने दोस्तों रिक्वेस्ट सक्सेसफुल हो जाएगा। अब इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपके पास जो भी दोस्तों बैंक होगा, आपके पास दोस्तों केनरा बैंक हो, पंजाब नेशनल बैंक हो या दोस्तों आपके पास फिनो बैंक हो, इस नंबर से आप दोस्तों ऑलराउंडर यानी कि दोस्तों सभी बैंक के अंदर इस नंबर से आप अपना ऑफर को चेक कर सकते हैं। और थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर वेट करेंगे, बैंक की तरफ से दोस्तों आपको रिप्लाई में तुरंत एक मैसेज आएगा। क्या मैसेज आएगा चलिए दिखा। एंड यहाँ पर दोस्तों फाइनली हमारे पास दोस्तों मैसेज आ चुका है, your request has been, यानी कि दोस्तों जो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर जो भेजा गया था रिक्वेस्ट, उससे दोस्तों हमें जो है दोबारा हमें रिप्लाई में दोस्तों मैसेज आया हुआ है। जैसे कि यहाँ पर आप हमारे मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे होंगे, congratulations your has been limit and यहाँ पर दोस्तों मेकिंग ऑनलाइन एंड यहाँ पर दोस्तों जो भी हमारा डेबिट कार्ड का दोस्तों जो लिमिट हमें मिला हुआ है वो दोस्तों संतानवे हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये का दोस्तों लिमिट मिला हुआ है, यानी कि दोस्तों संतानवे हज़ार का मैं अभी कोई भी प्रोडक्ट ई एम आई पे दोस्तों ले पाऊंगा, ठीक है, किस्तों में ले पाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे लिए जो है ऑफर आ चुका है, आपके लिए भी दोस्तों इसी तरीके का ऑफर आपको देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपको इस तरीके का ऑफर नहीं आता है तो आपको कैसा मैसेज आएगा चलिए दिखाता हूँ। और नहीं तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का मैसेज आएगा योर, यानी कि दोस्तों बताया जाएगा कि आप इस टाइम करंटली यानी कि इस करंट टाइम जो है इस चीज़ के लिए आप एलिजिबल नहीं हैं। अगर आपको दोस्तों आपके सामने not eligible का मैसेज आता है, इसका मतलब दोस्तों अब आप लोग जो है ए टी एम कार्ड से, आपका ए टी एम कार्ड से दोस्तों ई एम आई के लिए एलिजिबल नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, जैसे मैंने आपको बताया, इन प्रोसेस को फॉलो करके दोस्तों आप लोग जो है ई एम आई में मोबाइल ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मुझे तो आया हुआ है ना, तो मैं ले पाऊंगा। तो कैसे लेना है चलिए दिखा। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर पेमेंट मेथड में आएंगे और यहाँ पर दोस्तों आने के बाद हम क्या करेंगे कि जस्ट यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे कि ए टी एम कार्ड वाले ऑप्शंस पे हम क्लिक करेंगे, डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड में इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों हम अपने ए टी एम कार्ड का नंबर डालेंगे, मंथ डालेंगे, सी वी वी डालेंगे और ऑर्डर प्लेस में क्लिक करेंगे। हमारे बैंक अकाउंट से दोस्तों आपको जो है एक रुपया भी दोस्तों कट नहीं किया जाएगा अगर आपको ऑफर आता है तो। अगर आपका ऑफर नहीं आता है दोस्तों तो आप अपना जो है ए टी एम कार्ड से ट्राई मत करना, आपका पेमेंट कट हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों मेरा यहाँ पर आया हुआ था, हम यहाँ पर क्या करेंगे ऑर्डर प्लेस कर देंगे। तो हमारा दोस्तों ई एम आई के लिए दोस्तों एलिजिबल था और हमारा पैसा दोस्तों हमारे डेबिट कार्ड के यानी कि दोस्तों बैंक की तरफ से कटेगा और उसका दोस्तों पैसा जो है मुझे मंथली ई एम आई में देना होगा। तो सारा प्रोसेस मैंने आपको दिखा दिया दोस्तों कैसे करना है। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छा लगा। फिलहाल मुझे दोस्तों यहाँ पर जो है ज़रूरत नहीं है दोस्तों मोबाइल का, मैंने आप सभी को वीडियो बनाने के लिए मैंने आपको बताया। और आप लोग नीचे मुझे कमेंट करके कमेंट करके बताना कि कौन सा बैंक का आपके पास ए टी एम कार्ड है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर।